आज मैं आपसे बात करने माला हूँ एंग्जाइटी ड्यू टू जनरल मेडिकल कंडिशन के बारे में इसका मतलब यह है कि कोई शैरेग बिमारी वो व्यक्ति में है उसके कोई लक्षन है वो शैरेग बिमारी के लिए कोई इलाज कर रहा है डॉक्टर के पास में उसके फिजिशन के पास में फैमिली फिजिशन के पास में बिमार है और इसके लिए इलाज कर रहा है और उसके साथ साथ उसको चिंता के भिमारी के लक्षन आ जाते है एंग्जाइटी के लक्षन आ जाते है और वह एंग्जाइटी के लक्षन उसको इतने ज्यादा आते है इतनी एंग्जाइटी आ जाती है कि अभी anxiety के जो लक्षने, चिंता के जो लक्षने वो पहले आये कि पहले वो medical condition आय थी या शुरुवात उससे हुई वो मालू भी नहीं पड़ता इतनी उसको चिंता हो जाती है, इतनी चिंता हो जाती है, इतनी घबराट हो जाती है कि अभी क्या होंगा क्या नहीं, मरूंगा क्या मैं, और सबसे चिंता जो होती है, उसको मरने की चिंता होती है फिर उसको panic attack आते है, इतनी घबराट का ऐसा दौरा आ जाता है, कि उसको लगता है कि अभी कुछ ना कुछ हो जाएंगा और में मर जाओंगा, फिर chase pen, cinema दर्थ, फिर बहुत घबराट, बेचेन ही, restlessness, हाथ का अपना, पैर का अपना, बेचेन हो के इदर उदर जाना, इदर से उदर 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 जाना, चक्कर आना, पेट में कैसा तभी लगना, पेट में गडबड लगना, पेट फूल जाना, या लेटरिन लग जाना, पेशा बार-बार जाना, और एगदम ऐसी चिंता भरी रहती है कि अभी उसका, मतलब हुआ क्या भए इसको, इतनी चिंता, कि अभी मरता कि बाद में मरता, इतनी चिंता मरने के भी, पैनी काटागा तो पूछो मत, यूजिल यह जो एंग्जाइटी के लक्षन है, जो चिंता के लक्षन है, यह सेकंडरी है, इसमें कुछ ना कोई बीमारी पहले प्राइमरी रहती है, बदन में कोई बीमारी है, वो डियागनोसी उसका हुआ है, उसके लिए वो दवाई लेरा है अपने फिजिशन से, और होँ, एंग्जाइटी होगें क्योंकि उसको प्राइमरी कोई बीमारी है, अब यह एंग्जाइटी जो है, उसका ह idag करना जरूरी है, क्यों हो जब तक एंग्जाइटी रहनगी तब तक वो प्रामरी कंडिशन जो है, वो भी अच्छ नहीं होती है, बतलग वो बीशेज दभाई गर सिक्ट राज करेंगा तो बेंज्रो दाइजय करने वाली दभाई कि जिससे उसके अंखिव कम हो जाएगे हाथ पर काप रहें उसको हाथ पर ना कापने की दभाई देगा उसको साइको ठेपी देगा इस अलगए प्रकार की मंस अप्चायर देगा वो इदी कम होता है तो प्राइमरी लक्षन ज़ल्दी अच्छो हो जाएगी तुम यह देखना है कि उसको प्राइमरी बिमारी के साथ साथ anxiety के लक्षन है क्या और यदि वो anxiety के लक्षन है और specialist में घबराठ, हाथ कापना, बेचे नहीं, नीन नहीं आना, इधर से उदर निकल जाना, चलना, फिरना, घूमना, एक जगा बैठना नहीं, अभी मरता की बाद में मरता, इस लक्षन डिखाई दे रहे, तो उसका इला जल्दी करो, ताकि उसकी primary condition जल्दी अच्छे हो जाएगे, यह जरूर लोगों को वीडियो शेर करो, subscribe करो, like करो, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, हमारे पास में लोग, phone के उपर contact करते, counselling करते, नीचे नमबर दिया ना, उसके उपर आप contact हमें कर सक सकते हैं, ताकि हम online आपको सला मशरा कर सकते हैं, और आपकी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you very much, हमारा जो mission है, सबके लिए मानसिक, स्वास्तिर, वेसनमुकत भारत, इसमें आपका भी हाथ लग जाएंगा, यह वीडियो लोगों को आप शेर करते ह दोदो, thank you very much for watching.